Hello friends, welcome back to Nidhi's kitchen. आप सबको परफेक्ट खाना सिखाना मेरा मिशन है। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही bell icon को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मूंगफली और काजू से mix katli. तो देखिए, यहाँ पर हमने मूंगफली के दानों को अच्छे से रोस्ट करके मैंने इनके छिलके निकाल लिए। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने मिक्सर जार में इनको डालकर ग्राइंड कर लिया है। अब हम इन्हें स्ट्रेनर में डालकर छान लेंगे ताकि इनका अच्छे से पाउडर फॉर्म में ये तैयार हो जाए। अब हम काजू को भी मिक्सर जार में डालकर तैयार कर ग्राइंड कर लेंगे। काजू को भी हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। दोनों को हम पाउडर फॉर्म में इस तरीके से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी लम्स रह गए हैं वो भी आसानी से निकल जाए। अगर आपका मोटा सा दरदरा पाउडर है तो आप इसको एक बार और अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। तो ये देखिए, हमारा काजू और मूंगफली का अच्छे से पाउडर बनकर रेडी हो गया है। इसे मैंने अच्छे से यहाँ पर छान लिया है। बिल्कुल बारीक सा दरदरा सा पाउडर ये बन गया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो सबसे पहले आपको लेना है कढ़ाई, उसमें आपको डालना है चीनी। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा किलो चीनी, उसमें हम डाल देंगे पाव भर पानी, यानी कि आपको दो ग्लास चीनी लेनी है और एक ग्लास आपको पानी डालना है, क्योंकि हमने यहाँ पर लिए पाव भर काजू और पाव भर मूंगफली के दाने। तो आधा किलो ये दोनों सामग्री हमारी हो गई है, इसलिए हमने यहाँ चीनी को भी आधा किलो यूज किया है। अब हमारी चिपचिपी सी एक तार की चाशनी बनकर रेडी हो गई है। उसमें हम डाल देंगे काजू और मूंगफली का मिक्सचर। मार्केट में भी मिक्सचर वाली ही kaju katli बनाई जाती है और आपको लगता है प्योर काजू की ही ये kaju katli बनी है। नो फ्रेंड्स, आप चाहते हैं तो घर पर इस तरीके से मिक्स वाली kaju katli भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम पाउडर को चीनी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम अच्छे से उबलने देंगे। तो ये देखिए, इसमें इस तरीके से बॉईल होना ये स्टार्ट हो गया है। हमें इसे जब तक बॉईल करना है जब तक ये कढ़ाई साइडों से किनोर ना छोड़ने लग जाए, जब तक हम इसे अच्छे से कढ़ाई में लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे चलाते रहेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून घी। घी डालने से फ्रेंड्स क्या होता है कि ये नीचे तले में भी नहीं चिपकती है और आसानी से ये सॉफ्टनेस इसमें बनी रहती है। तो ये देखिए, कुछ देर बाद पाँच से सात मिनट बाद इस तरीके से ये गाढ़ी हो गई है और इस तरीके से मैं इसे चला रही हूँ तो ये साइडों से किनोर इसने छोड़ना स्टार्ट कर दी। इस स्टेज पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम इसे दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये अच्छे से हमारा पेस्ट अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब आपको लेनी है एक पॉलीथीन, उसके ऊपर आप लगा लें थोड़ा सा घी या बटर। उसके ऊपर आप डाल लीजिए kaju katli वाला बैटर। अब इस तरीके से आप पॉलीथीन की हेल्प से इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कीजिए, जिसे मैं कर रही हूँ। ऐसे करने से क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारी कतली में अच्छे से सॉफ्टनेस आ जाती है और बहुत ही अच्छी सॉफ्ट सॉफ्ट कतली हमारी बनकर रेडी होती है। तो ये फ्रेंड्स थोड़ी सी गर्म ज़रूर है, पर हम इसे गर्मा गर्म में ही में ही इसे आपको इस तरीके से मिक्स करना है, जब भी जाकर इसे ये अच्छे से हमारी सॉफ्ट बनकर रेडी होगी। तो ये देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको बिल्कुल हर एक हर एक चीज़ पर आपको ध्यान रखना है। और इस तरीके से हम एक और पॉलीथीन लेंगे, इसके ऊपर भी हम घी लगा लेंगे और उसे हम इसके ऊपर रख लेंगे। उसके बाद हम इसे बेलन की हेल्प से इस तरीके से बेल लेंगे। तो आपको जितना लंबा बेलना है, जिस साइज़ में आपको कतली की साइज़ आपको रखनी है उस साइज़ में आप इसे बेल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे बेल लिया है। उसके बाद हम इसकी पन्नी हटा लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे तो ये देखिए आपके घर में स्केल तो होती ही होगी, स्केल की हेल्प से आप इस तरीके से इसमें कट लगा सकते हैं। स्केल की हेल्प से कट लगाने से फ्रेंड्स क्या होता है कि बिल्कुल एकदम एक ही साइज़ की हमारी कतली बनकर रेडी होगी। तो ये देखिए इस तरीके से एक साइड से हम कट लगा लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इस तरीके से इसमें कट लगाएंगे। तो आप खुद देख सकते हैं कि हमारी कितनी सॉफ्ट और कितनी अच्छी नरम सी kaju katli, पीनट कतली, कुछ भी आप इसे बोल सकते हैं, मिक्स कतली हमने बनाई है तो रेडी हुई है। तो ये देखिए हम आपको मेरी पीनट कतली, kaju katli की रेसिपी कैसी लगी मुझे वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। Thanks for watching dear friends, मिलते हैं एक नई बेस्ट रेसिपी।